हलो दोस्तों तो कैसे हैं आप लोग उम्मीद करती हूं आप सब बहुत ही मज़े में होंगे तो आज हम जो रेसिपी पनाने जा रहे हैं वह बहुत ही अच्छी और बहुत ही टेश्टी और स्पाइसी बनने वाली है और सभी को बहुत पसंद आने वाली है क्योंकि चीप्स औ को पसंद आता है इसको कोई माना कर ही नहीं सकता यह इतने टेश्टी होते हैं कि इनके सामने सारे सेव वैफर्स और चिप्स सब इसके सामने फीके पड़ जाते हैं और घर का बना हो तो बात ही क्या है तो चलो चलते हैं इसे बनाने बहुत ही क्रिस्पी और टेश्टी और स पाइसी यह बन कर तयार हो जाएंगे और आप फिडियो देखेंगे तो आपको बिल्कुल निराज नहीं होगा कि आपने इसे देखा और आप बहुत हो जाएंगे इसको देखकर तो इसके लिए हम ले लेंगे तीन केले आप चाहे तो एक केले ये एकदम अच्छा सा बनकर तयार हो जाएगा तो कच्चे तो केले लेने हैं हमें लेकिन एकदम अच्छे केले लेने हैं तो उसको हम पहले धो लेंगे दोने के पाद उसे हम पोच लेंगे और पोचने के बाद इसे हम कट करेंगे तो देखिए जो केले के पार्ट्स होते है वो हमको दिखाई देते हैं आगर हम उसी पे कट का निसान लगाएंगे चाको से तो यह आसानी से इसका छिलका उतर जाता है और हम कहीं और से इसमें कट का निसान लगाएंगे तो यह आसानी से नहीं निकलता है तो देखिए हमने जब केले की निसान पे इसे कट किया तो यह देखिए जब हमने उसमें चाकू को इस तरह से डाला तो यह देखिया एकदम आसानी से इसका छिलका निकल गया तो इसमें छिलका मतलब उसमें रहने की कोई गुंजा इस नहरे जाती है पूरा उसका छिलका एकदम अच्छे से निकल जाता है केले का और केला वेस्ट भी नह निकालना है तो निकालने अगर आपसे इस तरह नहीं हो रहा है तो इस तरह से चाकू के मद़से हम इसे जिस तरह से आलाू चिलते हैं उस तरह से के kanis ना हो इसके लिए हमिसे पानी में डाल देंगे तो पाने में जब डालेंगे इसे तो जब इससे हम बनाने लगे Baghdans टैंप पर हम इसमें से एक केला लेंगे और उसे एकदम अच्छे से किसी कबड़े से अच्छी तरह से पहले उसे पोच लेंगे तो वो प्रोसेस करने से पहले हम थोड़ा सा तेल कड़ाई में चढ़ा देते हैं और तेल को हमें तेज आज भी नहीं करना है हम इसे धी में आज पर पहले चढ़ा कर गरम होने देंगे और उसके बाद ही हम बना लेंगे पानी तो पानी बनाने के लिए हमें क्या करना है एक कटोरी लेंगे हम और एक कटोरी में हम डालेंगे आधी कटोरी तक हम इसमें पानी ले लेंगे तो साब पानी लेना है पीने वाला ही पानी लेंगे हम इसमें तो पानी लेने के पहले इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच के करीब हल्दी पावडर और आधा चम्मच के करीब हम इसमें नमक डालेंगे और उसके बाद उसमें आधी कटोरी पानी डालेंगे और इसे एकदम अच्छी तरह से मिक्स कर लें ताकि पानी में नमक और हल्दी ए और एकतम अच्छी तरह से उसका अर्क भी निकल जाए अब हमने केले को निकाल लेना है पानी में से और उसे एक अच्छे और साफ कपड़े से पोच लेंगे तो देखो पहले हम जो कद्दुकस होता है तो उसमें चिप्स बनाने वाला होता है तो उसमें ना बना कर हम इसको जो कद्दुकस करने वाला होता है उसके अंदर हम इसे बनाएंगे तो हम इस तरह से जब बनाएंगे तो किसी के पास जिसे बड़ा कद्दुकस के होल वाला होता है तो बड़े-बड़े स्लाइस निकलते हैं अगर आपके पास बड़ा होल वाला नहीं है तो आप इसे जिस बड़ा हॉल वाला है तो उसी से मैं इसको निकाल रही हूं तो यह जब निकालते हैं तो इसके पीसे थोड़े लंबे थोड़े छोटे उसी तरह से होते हैं जब हम केलो को एकदम सीधा सीधा करके निकालेंगे तो बहुत लंबे लंबे निकलते हैं और केलो को अगर हम सीधा खड़ा करके प्रेस करेंगे तो छोटे छोटे निकलते हैं तो देखिए हमारा तेल भी हलका हलका गरम हो चुका है अब गरम तेल में हम इसे डालेंगे तो जितना आ सकता है कड़ाई में हमें उतना ही डालना है उससे जादा नहीं डालना है और डालने से पहले हमें गैस को ध अलग-अलग कर लेंगे तो हमें इसमें कॉण फ्लोर और चावल काटा ऐसा कुछ भी नहीं मिलाना है सिर्फ केला होना चाहिए और कद्रुकस किया हुआ होना चाहिए बस उसे ही हम इसे तेल में डालेंगे और धीमियाज पर इसे पकने देंगे तो आप जैसे समोसा तलते हैं या नमक पारा बनाते हैं उसी तरह हमें धीमियाज पर इसे पकने देना है तो इस तरह से धीमियाज पर पकेगा फिर उसके बाद जो हमने गोल बनाया था नमक का और हल्दी का उसे बीच में हम इस तरह से डालेंगे तो जब इसे हम डालते हैं तो ये नमकीन भी हो जाता है और इसका कलर भी थोड़ा थोड़ा यलो हो जाता है इसलिए ये जब ये पक्के बनकर तयार होता है तो इसका कलर भी बहुत अच्छाता है और ये नमकीन भी हो जाता है इसलिए हमें इसमें डालते हैं नमक और हल्दी के पानी को और अगर तेज आज हो जाती है और ये जो क्रिस्पी बनने का भी प्रोसेज जो होता है जब पानी डालते हैं तो उसमें जो आज तेज रहती है या फिर जो तेल गरम होता है वो तेल को भी थोड़ा ठंडा होने में मदद मिलती है इसके डालने के लिए तो इसी लिए यह और क्रिस्पी बन जाते हैं तो देखिए सारे बबल्स जब तेल में खतम हो जाए तो समझ लो कि आपका आपका सेव एकदम से तल चुका है तो उसे हम एक छन्ने वाली चम्मच से निकालेंगे और दूसरे छन्ने वाली ही चम्मच में रखेंगे और इसे हम किसी भी टीस्ट वेपर पर निकाल लेंगे ताकि इसका जितना भी ओईल है वो सब निकल जाए और उसके बाद इसे हम प् तो आपको अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो आप प्लीज लाइक भी कर दें और आप अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें अब इसमें हम थोड़े से मसाले डालेंगे तो मसाले डालने के लिए पहले हमने इसमें जाला से मिक्स कर लिया देखिए कितने क्रिस्पी बने हैं मैं आपको दिखाती हूं इस तरह से तोड़ कर और यह देखिए कितने उससे तूट रहे हैं आपको खुदी दिख रहा होगा कि यह कितने अच्छे और क्रिस्पी बने हैं आप भी मेरी तरह बनाएंगे तो आपके भी पह चलती रहे, खोसी मिले आगम, बदलेंगे ना हम, दुनिया चाहे बदलती रहे, हसते हसते, कट जाए रसते, जिन्दगी यूँ ही चलती रहे, खोसी मिले आगम, बदलेंगे ना हम, दुनिया चाहें बदलती रहे, आधी इसी तरह बनाएं, खाएं और इंजोय करें, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कर दें, और इस तरह अच्छी वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल पर जा सकते हैं, आपको वहाँ बहुत अच्छी रेसेपीज मिलेगी, थैंक यू, बाइ,